नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Dhananjay Mishra पर। दोस्तों, UPMRC में 144 पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है, तो इसके पोस्ट वाइज और category wise previous year cut off के बारे में हम चर्चा करेंगे ताकि आप उस आधार पर अपने तैयारी को आगे बढ़ा सकें। तो आज के वीडियो में हम बिल्कुल प्रीवियस ईयर का कट ऑफ लेके हाजिर हैं और देखिए कैटेगरी वाइज और पोस्ट वाइज आपको एनालिसिस करके हम बता रहे हैं कि 2020 में जो एग्जाम हुआ था उसका कट ऑफ कितना गया था, फाइनल कट ऑफ। तो यहाँ पर पोस्ट जो है कि है, उसके बाद अनरिजर्व कैटेगरी है, ओबीसी है, एससी है, वोमेन है, एक्स सर्विसमैन है और ईडब्ल्यूएस है। यहाँ पर एसटी कैटेगरी का कोई जिक्र नहीं किया गया है क्योंकि पोस्ट ही उस समय नहीं था, पोस्ट बहुत कम आया था तो इसलिए एसटी का पोस्ट नहीं था। तो अब यहाँ पर देखिए असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट के लिए जो है कि जो अनरिजर्व का कट ऑफ था वो एक सौ छः दशमलव सात पाँच किया था, ओबीसी के लिए छियानवे दशमलव चार, एससी के लिए अस्सी दशमलव चार दो और वोमेन के लिए पंचानवे दशमलव एक एक, ईएसएम के लिए नहीं और ईडब्ल्यूएस के लिए भी कोई कट ऑफ नहीं था। यहाँ पर आप असिस्टेंट अकाउंट मैनेजर सिविल के लिए देख सकते हैं 113 जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 111, एससी के लिए 102 और एक्स वोमेन के लिए आपका एक सौ दो दशमलव चार जीरो और ईएसएम के लिए पचासी और ईडब्ल्यूएस के लिए 113। अब बात करें पब्लिक एंड रिलेशन असिस्टेंट का, तो इसका तिरासी जनरल का गया था और ओबीसी का बहत्तर दशमलव सात छः गया था। असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल का बात करें तो अनरिजर्व का 108, ओबीसी का एक सौ दो दशमलव चार सात चार, उसके बाद एससी का आपका नवासी दशमलव एक दो और वोमेन कैटेगरी का एक सौ एक दशमलव जीरो चार था। अब बात करें असिस्टेंट मैनेजर एचआर का, तो इसका अनरिजर्व कैटेगरी का कट ऑफ चौरानवे दशमलव सात पाँच किया था। अब हम बात करेंगे assistant manager public and relations का, तो इसका इक्यानवे दशमलव एक जीरो गया था। उसके बाद assistant manager signal and telecommunication का अनरिजर्व का 109 था, ओबीसी का एक सौ चार दशमलव सात दो था, वोमेन एससी कैटेगरी का आपका एक सौ दो दशमलव जीरो छः था और वोमेन कैटेगरी का एक सौ छः दशमलव चार जीरो था। अब हम बात करेंगे यहाँ पर जो मुख्य है जूनियर इंजीनियर की, तो जूनियर इंजीनियर जो सिविल की कट ऑफ रही थी 2020 के लिए वो अनरिजर्व कैटेगरी का एक सौ ग्यारह दशमलव सात दो था, ओबीसी का एक सौ नौ दशमलव चार एक था, एससी का आपका जो है कि सौ दशमलव चार दो था और वोमेन कैटेगरी का एक सौ दो दशमलव सात जीरो था, एक सर्विसमैन का बीस दशमलव चार था और ईडब्ल्यूएस का एक सौ ग्यारह दशमलव पाँच था। अब बात करेंगे जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का, तो जो जनरल का कट ऑफ गया था वो एक सौ आठ दशमलव सात दो गया था, ओबीसी का कट ऑफ एक सौ सात दशमलव जीरो पाँच था, एससी का कट ऑफ छियानवे दशमलव सात एक था, वोमेन का एक सौ एक दशमलव चार जीरो, ईएसएम का चौरासी दशमलव चार दो और ईडब्ल्यूएस का एक सौ सात दशमलव जीरो पाँच। अब बात करेंगे junior engineer signal and telecommunication का, तो जो जनरल का कट ऑफ था वो सतहत्तर दशमलव चार छः था, ओबीसी का कट ऑफ पचहत्तर दशमलव चार जीरो था, एससी का कट ऑफ चौंसठ दशमलव एक एक था और वोमेन का कट ऑफ पचहत्तर दशमलव तीन सात रहा था और ईडब्ल्यूएस का सतहत्तर दशमलव चार रहा था। तो जो 2020 में परीक्षा हुआ था उसका हमने कैटेगरी वाइज और post wise cut off analysis किया। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही अपडेट के साथ हमारे साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।